कातिल चाहे जितना भी शातिर हो, वारदात से जुड़े सबूत उनसे छूट ही जाते हैं। जी हां, मैं बात कर रहा हूं Ankita Bhandari मर्डर मामले की। इस मामले में आपको पता है कि किस तरीके से लगातार सबूतों को मिटाने की कोशिश की गई, लेकिन हम आपके सामने वो सबूत रखेंगे जिस सबूत को नहीं मिटा पाने की वजह से उसे छुपाने की कोशिश की गई थी। जी हां, Ankita Bhandari जिस resort में काम करती थी उसके पीछे झाड़ी में किस तरीके से सबूत को छुपाया गया था, ये सब कुछ अब बेनकाब हो गया है। मैं आपके सामने उसी सबूत को रखूंगा और इससे आज तय हो जाएगा कि अंकिता की हत्या बेहद ही बेरहम तरीके से की गई है और हत्या के दौरान जो भी खतरनाक सबूत थे उसे resort के पीछे वाले झाड़ियों में छुपाई गई थी। इसके पहले आपसे एक छोटी सी गुजारिश ये है कि अगर आप भी Ankita Bhandari को न्याय दिलाने में हमारी मदद करना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में जाइए और जस्टिस फॉर अंकिता जरूर लिखिए। इससे सरकार और प्रशासन पर दबाव बढ़ेगा, जांच में तेजी आएगी। तो चलिए मैं आपको सबूत दिखाता हूं कि आखिर इस पूरे मामले में झाड़ियों से कौन से सबूत मिले हैं जिसने पूरी तरीके से Ankita Bhandari मर्डर मामले को बेनकाब कर दिया है। दोस्तों, Ankita Bhandari की हत्या के बाद लगातार जिस तरीके से pulkit arya और उनके दोस्तों ने सबूतों को मिटाया और जिस तरीके से लोगों को और प्रशासन को भटकाने की कोशिश की, वो तो बेनकाब हो चुके हैं। लेकिन एसआईटी लगातार इसी तलाश में है कि कोई ऐसा खतरनाक सबूत मिले जो पूरी तरीके से इन लोगों को हवालात की हवा खिलाने के लिए काफी हो। अब इंतजार खत्म हो चुका है, सबूत मिल गया है और वह सबूत उनके ही resort के पीछे मिला है। तो चलिए एक के बाद एक देखते हैं कि किस तरीके से उस कूड़े में सबूतों को छुपाया गया था और वो सबूत जिस तरीके से मिला है वो वाकई में अब कोर्ट तक जाएगा और कोर्ट उन्हें जरूर सजा दिलाएगी। दोस्तों, आप एक दो लाइन में इस बात को समझिए, तब आप सबूत को देखेंगे तो पूरा मामला समझ में आएगा। जिस तरीके से resort के मालिक pulkit arya ने साजिश रची, उस साजिश पर अंकिता के मर्डर के बाद भी उन लोगों ने काम किया। जी हां, अंकिता की हत्या के बाद जिस तरीके से pulkit arya और उनके दोस्तों ने मिलकर उस resort के उस कमरे को नष्ट किया, उस resort के सबूत को नष्ट किया, ये सब कुछ शुरुआती दौर में ये लग रहा था कि प्रशासन के इजाजत के बाद ही बुलडोजर के जरिए उनके घर को ढाया गया, लेकिन प्रशासन की कोई अनुमति नहीं थी, सरकार की अनुमति नहीं ली गई थी। क्लियर है कि pulkit arya के लोगों ने ही उस resort को तोड़ा और सबूत को मिटाने की कोशिश की। और इस पूरे मामले में और एक चीज आया है, इसको समझिए, उसके बाद मैं आपको दिखाऊंगा कि आखिर उन झाड़ियों से कौन सा सबूत मिला है जिसने पूरी तरीके से इस मामले का खेल बदल दिया है। दोस्तों, Ankita Bhandari resort के अंदर ही एक कमरे में रहती थी। उस कमरे में जो सबूत मिला है, कमरे से होकर जो सीसीटीवी के तार गुजरे थे उस तार को काटा गया। कमरे के अंदर इलेक्ट्रॉनिक्स गैजेट थे उसको नष्ट किया गया, लैपटॉप को नष्ट किया गया, उसके अलावा पर्दे में आग लगाई गई। यानी कि कई ऐसे सबूत थे जिसको मिटाया गया। और उसके अलावा एक पत्रकार जब वहां पर रिपोर्टिंग करने गए तो वहां की तस्वीरें वाकई में हैरान कर रही है। इस तस्वीर को देखिए, यह तस्वीर खून के धब्बे की तस्वीर है। पत्रकार ने साफ तौर से कहा कि यह खून उनके ही कमरे के बगल में देखा गया है, खून इंसानी है या फिर खून किसी जानवर का है, अब तक पता नहीं चल पाया है। अब चलिए resort के पीछे वाले उस कूड़े के ढेर उसमें क्या मिला है।
उसमें साफ तौर से आप देख सकते हैं कि पत्रकार को, जी हां, पत्रकार को यह सबूत मिला है। वहां की पुलिस उन्हें रोक रही थी, लेकिन पत्रकारों को जो मिला है ये आप देखिए, ये टूटा हुआ मोबाइल phone मिला है। अंकिता के phone को ढूंढा जा रहा है, resort के मालिक के phone को ढूंढा जा रहा है, लेकिन इस बीच resort के ही बगल के जंगल में जो phone मिला है, क्या ये इन दोनों में से किसी का है? अपने आप में बड़ा सवाल है। अगर है तो जांच एजेंसी अब तक इसे जब्त क्यों नहीं कर पाई थी? इसके अलावा ankita bhandari के मर्डर के बाद जिस तरीके से कई बड़े कयास लगाए जा रहे हैं कि उन लोगों ने शराब पी थी, हिरन का मीट खाया था, ये सब कुछ अब बेनकाब हुआ है। उस कूड़े के ढेर से महंगे शराब की बोतलें भी मिली है। पत्रकारों ने रिपोर्टिंग करते हुए साफ तौर से उन बोतलों को भी दिखाया है। दोस्तों, ये तो क्लियर है कि जांच के बाद सब कुछ दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा, क्योंकि सत्य परेशान हो सकता है मगर पराजित नहीं। मैं आपको दिखाता हूं कि आखिर वो कौन सा सबूत मिला है जिसने पूरी तरीके से इस मामले का खेल बदल दिया है। दोस्तों, शुरुआती दौर से ही ये शक था कि ankita bhandari का जो मर्डर है वो resort के अंदर ही कर दिया गया था, क्योंकि वहां के कर्मचारी ने जो कबूलनामा किया है उस कबूलनामे में साफ तौर से यह है कि ankita bhandari कमरे में बचाओ बचाओ चिल्ला रही थी, हेल्प मी हेल्प मी कर रही थी। उसके बाद किसी भी कर्मचारी की ये हिम्मत नहीं हुई कि वो उनके कमरे तक पहुंच सके, क्योंकि resort के मालिक pulkit arya का सब पर खौफ था। इसी वजह से कोई भी अंकिता के कमरे तक नहीं जा सका और ये नहीं जान पाया कि आखिर ankita bhandari उस रात को क्यों चिल्ला रही थी। आइए मैं आपको सबूत दिखाता हूं कि आखिर resort वाले उस कमरे से कौन से सबूत मिले हैं जिसने यह तय कर दिया है कि ankita bhandari की जो हत्या है वो बेहद ही बेरहम तरीके से की गई है। दोस्तों, अंकिता की मौत को लेकर कई ऐसे एंगल सामने आए जिसको लेकर चर्चा चल रही है, लेकिन सबूत दिखाने के पहले मैं आपको इस बात को एक दो लाइन में समझा देता हूं कि आखिर ankita bhandari की जो लाश नहर में मिली, उनका लाश फुला हुआ नहीं था, उनके बॉडी पर मछलियों के खाने के निशान कहीं नहीं थे। अगर एक सप्ताह तक कोई भी लाश नहर में रहता है तो वहां की मछलियां उनके शरीर पर जरूर निशान दे देगी, उनके शरीर के किसी हिस्से को मछलियां जरूर खा लेगी। लेकिन ऐसा कुछ नहीं था, उनका बॉडी भी फुला हुआ नहीं था। अंकिता के दांत टूटे हुए थे, अंकिता के सीने पर खरोंच के निशान थे। ये सब कुछ पोस्टमार्टम में भी आया है और चश्मदीद ने भी मीडिया में आके कहा है। चलिए मैं आपको दिखाता हूं कि आखिर ankita bhandari के उस कमरे में कौन से सुराग मिले हैं जिसने पूरी तरीके से जांच एजेंसी एसआईटी के भी पसीने छुड़ा दिए हैं। जी हां, ankita bhandari उसी resort में ठहरती थी जहां पर वो काम करती थी। उस resort में उन्हें कमरा मिला हुआ था। कमरे के अंदर से सीसीटीवी की वायरिंग गई थी, सीसीटीवी का तार गया था, तार कटा हुआ पाया गया। जी हां, सबसे बड़ा सवाल कि सीसीटीवी का तार क्यों काटा गया? तार इसलिए काटा गया क्योंकि वहां पर गड़बड़ हुआ। गड़बड़ यह है कि ankita bhandari की हत्या होनी थी, हत्या हुई और वो सब कुछ तार काट के छुपा दिया गया। बड़ा सवाल यहां पर यह है कि ankita bhandari को लेकर जो लगातार ये चर्चा चल रही है कि उन्हें नहर में फेंका गया, अब इस पूरे मामले में नया एंगल यह है कि उन्हें resort में ही मारा गया, उसके बाद नहर में फेंका गया। बिना प्रशासन के अनुमति के ankita bhandari के उस कमरे को भी तोड़ा गया और दिखाया यह गया कि ankita bhandari की मौत के बाद लोग गुस्साए थे उसके बाद प्रशासन ने यह ऑर्डर दिया कि उनके अवैध resort को तोड़ा जाए, लेकिन ऐसा नहीं था। pulkit arya के लोगों ने ही सबूत मिटाने के लिए उस कमरे को तोड़ा था। अंकिता के कमरे में आग लगाई गई ताकि सबूतों को मिटाया जा सके और अंकिता के कमरे में खाना रखा गया ताकि इस बात को प्रूफ किया जा सके कि ankita bhandari उस दिन जिंदा थी, उन तक खाना पहुंचाया गया। लेकिन खाने का प्लेट पूरा भरा का भरा अभी भी उस कमरे में है। यानी कि पूरी तरीके से यह मर्डर एक बड़ी साजिश का हिस्सा था। लंबे वक्त से इसकी साजिश चल रही थी और वो लोग साजिश में कामयाब हुए। इस पूरे मामले से जुड़े कई ऐसे audio tape, WhatsApp chat viral हो रहे हैं जो ankita bhandari, ankita bhandari जिस resort में काम करती थी उसके मालिक pulkit arya और अंकिता के दोस्त पुष्प के इर्द गिर्द घूम रहा है। आप भी नया वाला ऑडियो टेप जरूर सुनिए।
जब मैंने आपको phone किया था ना, हाँ, जब मैंने आपको लास्ट टाइम पे phone किया था तो उस टाइम पे वो मेरे साथ ही थी
नौ बजे। हाँ जी, हाँ जी। हम्म।
और उसने मेरे से मेरा phone लिया और उसके बाद फिर मैंने उसे कहा कि phone दे दे, उसने कहा कि मैं आपको मॉर्निंग में दे दूंगी phone.
और आपने दे दिया?
भाई मेरे phone में मुझे रात में क्या करना था phone का?
अच्छा जी, ठीक है, चलो कोई बात नहीं।
रात में मुझे phone का क्या करना था? मेरा phone तो उसी के पास था।
रात को?
हाँ।
तो मेरे को तो phone तो नहीं किया उन्होंने।
क्या?
मेरे को phone नहीं किया फिर भी।
अच्छा।
उल्टा मैंने तीन बार किया, उन्होंने उठाया नहीं। फिर ऐसा कैसे हो सकता है बताइए?
भाई देखो, आ, तुम्हारी क्या बात,
अगर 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 आपका phone उनके पास है और मैं तीन बार तीन बार रात को कॉल कर रहा हूँ तो एटलीस्ट एक बार तो उठाएंगे ना।
मेरे phone पे भी किया आपने?
हाँ, आपके phone पे।
तो मेरा phone भी घंटी बजी
हाँ जी।
और मेरा phone घंटी बजी और मेरा phone भी नहीं उठाया।
नहीं, मैं वही कह रहा हूँ।